हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं गणेश चतुर्थी स्पेशल बप्पा का फेवरेट मोदक की रेसिपी लेके आई हूँ। और ये मोदक ना बनाना एकदम से आसान है, कोई भी इसे घर पे बहुत ही आसान तरीके से और कम से कम सामान से बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हेल्दी मोदक बन के तैयार हो जाती है। तो आज का मोदक मैं बनाऊँगी गेहूँ के आटे से। तो मैं यहाँ पे एक कटोरी गेहूँ के आटे, आधी कटोरी गुड़ ले ली हूँ और थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स में जो मेरे पास थे मैं वही यूज़ कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स सभी ड्राई फ्रूट्स को ना मैं एकदम से बारीक कट कर ली हूँ और तीन से चार बड़े चम्मच के इतना मैं नारियल का बुरादा ले ली। तो सबसे पहले मैं गैस को ऑन कर ली हूँ और कढ़ाई को रख दी। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गए तो मैं इसमें डाल दी दो बड़ा चम्मच के इतना घी और देख सकते हैं जो घी है वो अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। तो मैं इसमें डाल दी गेहूँ के आटे जो मैंने ले रखी थी। तो ये वही आटे हैं जिससे हम लोग रोटियाँ वगैरह बनाते हैं। तो फ्रेंड्स वज़न में ना गेहूँ के आटे कम से कम दो सौ ग्राम के इतना होंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स गेहूं के आटे को ना कम से कम गैस की लो फ्लेम में पाँच से छः मिनट तक भूनना है ताकि इसकी अच्छी से एक खुशबू आने लगे। तो देख सकते हैं थोड़ी देर हो चुकी है और गेहूं के जो आटे हैं ना उसका कलर धीरे धीरे चेंज होने लगा है। तो मैं इसे थोड़ी देर और भून लेती हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स थोड़ी देर हो चुकी है और गेहूं के आटे से बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है और ये अच्छे से भून के तैयार हो गए हैं। तो मैं इसमें डाल देंगे अब जो मैंने ड्राई फ्रूट्स को ले रखी थी ना उसे, और सारे ड्राई फ्रूट डालने के बाद ना मैं इसे एक मिनट तक भून के तैयार कर लूँगी। तो अभी भी मैं गैस की फ्लेम को एकदम से लो में रखी हूँ और लो में ही सभी चीज़ों को अच्छी तरह से भूनना है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम को एकदम से लो में ही रखना है, नहीं तो आप इसे अगर मीडियम में ही भूनेंगे ना तो एकदम से आपका जो मोदक है वो टेस्टी नहीं बनेंगे। तो देख सकते हैं एक मिनट हो चुके हैं, सारे मेरे मोदक का जो प्रेमिक्स है वो भून के तैयार हो गई है। तो अब मैं गैस को ऑफ़ कर लेती हूँ और सारे जो प्रेमिक्स है ना तो मैं उसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स चलिए अब मैं दूसरा तैयारियाँ कर लेती हूँ। तो सबसे पहले मैं गैस को ऑन करके कढ़ाई को रख दी और कढ़ाई ना अच्छे से गर्म हो गए हैं तो मैं इसमें डाल दिए गुड़ को, जो मैंने गुड़ लिए थे उसे, और वही गुड़ वाली कटोरी में ना दो चम्मच के इतना पानी डाल दिए और मैं उसे धो के उसमें डाल दी। तो फ्रेंड्स अब मैं गैस की फ्लेम को मीडियम में रखी हूँ और गुड़ को ना लगातार चलाते जाऊँगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं गुड़ से धीरे धीरे उबाल आने लगा है। तो मोदक को और भी ज़्यादा टेस्टी स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं इसमें डालने वाली हूँ दो चम्मच के इतना मिल्क पाउडर। इससे ना मोदक बहुत ज़्यादा टेस्टी स्वादिष्ट लगती है, एकदम से इसका स्वाद ना मावे वाले मोदक की तरह आएंगे। तो देख सकते हैं मैं अच्छी तरह से ना वो मिल्क पाउडर को गुड़ के साथ मिला के तैयार कर ली हूँ। तो अब मैं इसमें मोदक वाली प्रीमिक्स को डाल दूँगी।
और फ्रेंड्स मैं इसे हल्के हल्के हाथों से इसे मिला लेती हूँ। तो अब मैं गैस को ऑफ़ कर दी हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप गैस को ऑन करके इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे ना तो जो गुड़ है वो ज़्यादा पक जाएंगे और इसकी डो बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं इसे अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथों से मिला ली हूँ। और अब मैं गैस से नीचे कर ली हूँ कढ़ाई को और मैं इसे लगातार चलाते जा रही हूँ, क्योंकि अभी कढ़ाई जो है वो बहुत ही गर्म है। तो फ्रेंड्स अब मैं ना सारे इस डो को निकाल लूँगी एक प्लेट में, ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाए। तो फ्रेंड्स इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, इसे इतना ही ठंडा करें ताकि आप इसे हाथों में एक बॉल्स बना के देखें। अगर वो बॉल्स आसानी से आप बना सकते हैं तभी आप इसका Modak बनाना स्टार्ट करें। अगर ज़्यादा ठंडे कर देंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हल्का सा ठंडा हो गया है। तो मैं हाथों में ऐसे लेके बॉल्स बनाते जा रही हूँ और ऐसे हाथों को मतलब बॉल्स को ऐसे किनारे में ऐसे मैंने पकड़ लिए और ऐसे थोड़ा सा लंबे शेप में कर लिया, यानी जैसे Modak का शेप होता है बिल्कुल उसी टाइप का एक कॉर्न की तरह मैंने कर लिया है इसे। और मैं यहाँ पे कांटा ले ली हूँ। अगर आपके पास कांटे ना हो तो जो टूथपिक वगैरह होते हैं या फिर कुछ स्टिक वगैरह छोटू सा ले लें, उससे ही आप इसका डिज़ाइन दे दें। तो देख सकते हैं मैं एक एक करके सारे Modak को बना के तैयार कर ली हूँ। तो फ्रेंड्स मैं आज का Modak में ना ही मोल्ड का यूज़ की हूँ और ना ही मावे वगैरह। तो देखने में लग रहे हैं ना बिल्कुल मोल्ड से मैंने इसे बनाए हैं और बिल्कुल मावा की तरह लग रही है। तो फ्रेंड्स ज़रूर एक बार इस Modak को घर पे ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए खाने वाले बता भी नहीं पाएंगे कि आप इसे गेहूं के आटे से बनाए हैं। इसका स्वाद ना बिल्कुल मावा वाला Modak की तरह आते हैं। और ये Modak ना बच्चे बड़े सभी को बेहद पसंद आते हैं। बनाने का तरीका है ना एकदम से आसान। तो फ्रेंड्स चलिए एक Modak को चेक करके भी देख लेते हैं। तो ये देखिए अंदर से देखने में लग रही है ना बिल्कुल मावे वाली modak. So bye bye.